नमस्कार, मैं हूं आपके साथ कांची बंसल। इंडिया न्यूज़ के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत करती हूं। और राजस्थान में अब विधानसभा चुनाव होने वाले हैं, लेकिन राजस्थान विधानसभा चुनावों पर अब पी एफ आई की नज़र है, ऐसा ऐसी खबरें सामने आ रही है। हालांकि हम इस खबर की पुष्टि नहीं करते हैं, लेकिन ऐसी खबरें सामने आ रही है। और पी एफ आई को शरण कौन देता है और टोंक में रमेश बिधूड़ी के विवादित बोल सुनने को मिले हैं। तो राजस्थान के टोंक में बुधवार को चुनाव प्रचार के दौरान बी जे पी सांसद रमेश बिधूड़ी ने एक बार फिर से अपने बयानों को लेकर सुर्खियां बटोरने शुरू कर दी है। एक बार फिर से वे अपने बयानों को लेकर चर्चा में हैं। तो इस बार उन्होंने टोंक के चुनाव को लेकर कनेक्शन लाहौर कनेक्शन से उन्होंने जोड़ दिया है और उन्होंने कहा कि टोंक और राजस्थान के चुनाव पर लाहौर की नज़र है। बी जे पी ने दिल्ली से सांसद रमेश बिधूड़ी को टोंक चुनाव प्रभारी बनाया हुआ है और बिधूड़ी ने पी एफ आई का जिक्र करते हुए कहा कि इन लोगों को शरण कौन देता है, पी एफ आई के लोग पकड़े जाते हैं तो उनको रोटी कौन खिलाता है, टोंक में बैठने वाले लोग खिलाते हैं। तो वहीं यहाँ तो लाहौर की भी नज़र है और बी जे पी सांसद ने कहा कि पच्चीस तारीख को वोटिंग के बाद हमको ये देखना है कि देश में लड्डू बंटता है या फिर लाहौर में बंटता है। तो बी जे पी सांसद ने कहा कि टोंक पर हमारे जैसे, यहाँ से फिर से यहाँ से फिर से सिर्फ एडिटर के लिए, तो बी जे पी सांसद ने कहा कि टोंक पर हमास जैसे आतंकवादी नजर गड़ाए बैठे हैं कि यहां पर एक्सीडेंट में अगर कोई विशेष समुदाय का मारा जाएगा तो उसे परिवार को नौकरी और पचास लाख रुपए दिए जाते हैं, जबकि दूसरी ओर किसी बेकसूर कन्हैया की हत्या कर दी जाती है तब भीख के रूप में पाँच लाख रुपए दिए जाते हैं। और इस चुनाव पर देश की नज़र नहीं और देश के बाहर बैठे दुश्मनों की भी है, ये अस्मिता का सवाल है। तो बेहद विवादित बोल सामने आए हैं रमेश बिधूड़ी के, जो अब कहीं ना कहीं पार्टी को नुकसान भी पहुंचा सकता है, क्योंकि आपको ये भी बता दूं कि राजस्थान विधानसभा चुनाव के लिए पच्चीस नवंबर को वोट डाले जाएंगे और ऐसे में जैसे जैसे वोटिंग की तारीख नजदीक आ रही है वैसे वैसे अब विपक्ष की ओर से आरोप और प्रत्यारोप का दौर भी देखने को मिल रहा है और सियासत भी गरमानी शुरू हो गई है। संसद के मानसून सत्र के दौरान बी जे पी सांसद रमेश बिधूड़ी की ओर से बसपा सांसद पर दिए गए एक बयान को लेकर विपक्ष ने काफी हंगामा काटा था और विपक्ष बिधूड़ी के खिलाफ कार्रवाई की मांग करता रहा, लेकिन बीच में ही बी जे पी ने उन्हें टोंक का चुनाव प्रभारी नियुक्त कर दिया, जिसके बाद से बिधूड़ी टोंक में मतदाताओं की गोलबंदी करने में जुटे हुए हैं।